26 नवंबर 2008 को मुंबई आतंग की हमले में अपने पेरेंट्स को खोने वाला इसराइली बच्चा मोशे मंगलवार को भारत पहुँचा था मोशे हमले के 9 साल बाद अपने दादा के साथ भारत पहुँचा मुंबई एरपोर्ट से मोशे सीधा होटल पहुँचा जहां से वो दोपहर में चबाड मैमोरियल गया इस दोरान उसके दादा भी उसके साथ थे इससे पहले सुभे मुंबई एरपोर्ट पर पहुँचे मोशे के चहरे पर भारत आने की खुशी साफ नजर आ रही थी उसके दादा ने बताया की मोशे मुंबई में नरीमन हाउस वे अन्य जगों पर जाएगा इसके लावा मोशे इसराइली पीम के साथ चबाड हाउस में 26 ग्यारा मैमोरियल का उधगाटन भी करेगा नवंबद 2008 में हुए आतंग की हमले में नरीमन हाउस की गेराबंदी के दौरान रभी गोवरी हल और रिविका की मौत हो गई थी उस वक्त मोशे सिर्फ दो साल का था गौर तलब है कि प्रधानमंती नरेंद्र मोधी ने पिछले साल चुलाई में अपने इसराइल की यात्रा के दौरान मोशे और इसके दादा दादी से मुलाकात की थी और कहा था कि वे कभी भी भारत आ सकता है